नमश्वार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत शौगते दोस्वों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीश शितंबर तो जर्बाईश की आपकी राश्ची फल की बारे में शुरुआत करते हैं आज की शब्शे महत्पून ग्यांशी दोस्वों जो वेक्ती अपने जुनकाल में आगे बढ़ने की चाहा रगते हैं उनका शात श्वेंग भगवान देते हैं जो दोस्वों और जो वेक्ती हमेश अपने जुनकाल में नकार्तमक शोचते हैं हर चीजों में पहली ना करते हैं वहां कभी भी अपने काल्यों में शबल नहीं हो पाती और उनके जुनकार में कभी भी इश्वर की देवी शक्तियां अश्र नहीं कर पाती है कि दोस्तों इश्वर की देवी शक्तियां वहीं पर अश्र करती है जहां पर विश्वास होता है जैंदोस इसलिए भगवान श्री विश्वास करके देख मैं तुम्हारे दिल में हूं जिया गोस हूं तो दोस्तों वगवान श्री किष्ण का यह ग्यान अगर आपको अच्छा लगा हो श्रक्षा लगाओ तो वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंट बॉक्ष में देए जय श्री चाइव दांटी खाल चार बज़कर 69 मिटर रहेंगा उसकी प्रांटी जैस्ता नांकर नशत्र प्रारम हो जाहेंगे योग के बात किंखी इस Свबयों को दोस्तों करें चाहिए तो परके 12 बचकर शुलार मिर्ट तक और जर्मा इंदिन बिर्चिक राशी पर सुचार करेंगे इस दिन अभिजित महरत की बात करें अर्थात दिन के शुब समय की तो यह श्रमाई रहेगा शुबा के 11 बचकर 53 मिर्च लेकर तो परके 12 बचकर 44 मिर्ट तक यह शुमें आप इशु बकारियों को करश्च तो आई दोस्ते शुबात करते हैं यह जो गरहों की सिति हैं और जो त्रमा का गोचर है आपके राशी पर क्या क्या परफ़ोड डालेंगी आप कलभ लाइब स्वास्त करियार और धन की सितिके रहेंगी शादियाश में आपको किन-किन चत्रो को लेकर शावद नहीं होंगे और कौन-कौन शेकारे आपके लिए लागविकारे शावद होंगे इनने शबी की महतपून जार कर देंगे तो दोस्तों वीडियो को भी मिशना करें और इन्हें शुरूर से लेकर अंतर तक जरूर देखिएगा उसे पर दूसमें दिया आप च खुसिस करके अधिकतर काम श्वेंगी निप्टाना आपको और शी अपने कारियों में शबल करेगा कोई रुकावा पेशा टुकुडों में मिलेगा प्रंतु इससे आपकी आर्तिक जिदी कुछ बहतर ही हो जाएंगी इसको प्रांद दोस्तों यह में आपकी सावधनी को समय किरें करें और अवश्य ध्यान दें ज्यादा आतम केंदित हो ना भी मान हानी दे सकता है कभी कभी किशी विषय कंदेगी जानने की आवश्यक्ता होगी दोस्तों आपको बदा दिन अगर आपको आप कभी किसी विषय को गहराय के जानने से आपका सकती है चाथ Candice तो पेसे से समधित बातों पर यश में आपका दिख्धियान बना रहेगा पेसे समधित तकलिफिये को दूर करने के लिए आपकी कोशिश में जारी रहेंगी और इनकी वज़ेश किसी बड़े श्मस्या का शमाधान भी यश में आपको प्राप्त हो सकता है दोस्तों यश में आप अपने सूझ बुझ तता बुद्धी मता दोरा हर कारी में शफलता प्राप्त करेंगे योजनाबत तरीके से कारी को शफल आप कर पाएंगी दोस्तों किसी वरिश व्यक्ति की मदद भी यश में आपके लिए बहुत दी उत्तम शाप्त होगा इसको प्राहत दोस्तों यहिश में ध्यान रखें कि बच्चे का अपनी पढ़ाई शेयत ध्यान भठक रहा है मरनजन के साथ साथ उनकी पढ़ाई पर भी एक करता रखना जरू होगा दोस्तों यह अपने गुश्य पर काबू रखें तता गैर करनी कारियों में ना होलजें यह आपके लिए बैतर ह यह बाद थोड़े शे आपकी कटनाईयां बढ़ सकती है काम आपका बढ़ सकता है आपका विश्वास बनाए रखने के लिए आपको प्रिवार का खाश व्यक्ति या भाई का मेहन का पूरा शयोग मिलेगा इसको प्राण दोस्तों यह आपके लिए जो समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि आपके मेहनत और आत्मिश्वास की वजह से सफलता आपके नईदित आएंगी हर बात को गहराई से समझना आपका विश्यस गुन रहेगा आएके उचित मार्क भी यह में प्रास्त होंगे कोई पैत्रिक शम्मत्य समंदी लाब होने की भी योग बन रहे है इसको प्रांद से यह में आपके लिए समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि यह में बदलते परिवेश के वजह से आपको जो भी प्लानिंग की किये हैं वह आपके लिए फायदामन रहेगी बीमा या फिर निवे शम्मंदी कारियों के लिए जो समय है अनुकुल समय हो दोस्तों कोई भी नकात्मक बात आपको वैदित कर सकती है इस बात पर ध्यान दें जिसका असर आपके श्वास पर भी पढ़ेगा तो दोस्तों इनको लेकर यह में आपको सचेत रहना चाहिए इसको प्रांद से यह में आपके लिए सुनोंगी दोस्तों आपको बदा दें कि सहत की तरफ ध्यान देने की आपको आवशकता होंगी काम की बातें के वज़ेशे आपकी भागा दोड़ी बढ़ सकती है परिवार से समझेद युवेदारी भी आपके उपर बढ़ सकती है दोस्तों जिसके वज़ेशे आपको तनाव का श्रमना भी करना पढ़ सकता है क कुछ बातों को पूरा करने के लिए किसी की मदद की जरुत भी यश्मी आपको पढ़ सकती है करवी लोगों से खुलकर मदा मंगने की आवशकता होंगी आवश्री आपको ब्राप्त होगा इसको प्राव्वाए अगर आपकी केरेल को लेकर बात करें अर्थात आपके महत्पूर निरले ना लें क्योंकि दोस्तों कुछ गलतियां होने की संभावना बन रही है बहतर होगा कि किसे अनुभी व्यक्ति का शलाव आप याश में अवश्य लें इसको प्राण दोस्तों मार्केटिंग वाफिर शेल्स से समधित कारियों को पूरी ना होने के विज़र शमधित परिशानी खड़ी हो सकती है प्राण दोस्तों तनाव लेने के पज़ाए शमधारी से हल निकालना आपके ज्यादा उचित होगा तो इन पर ध्यान दे इनसे दोस्तों आप शमस्या का हल भी निकाल पाएंगे और इसको प्रांदों से याश में आपके वाईवशा में देरे देरे शुरिधार आएगा अपने काम की एक्वेलेटी पर और धियान देने की आपको जरूत होंगी वही समय अधिकता रहेगी और टाइम भी आपको इसमें करना पड़ सकता है दोस्तों यह इसमें आपको बतादें कि नई नोकरी की तलाश करने वालों को शबलता प्राप्त हो सकती है और कहीं पर आपको एक अच्छा नोकरी मिल सकता है इसको प्रांद दोस्तों यह इसमें आपके केर पूरुन कारियों को शंपन करें दोस्तों ये आपके लिज़ दहूंगे यश्मे नोकरी मे कोई प्रमोशन मिलने के भी योग बन रहे हैं जो भी यश्मे नोकरी में जातक है उनके लिले इत्थन में चांदी चांदी रहने इसके अध्यादों तो आपको बदा दें कि जाने अंजाने में पार्टनर के प्रती लप्रवाह आप हो शकती हैं तो दोस्तों यह श्मी इन सब चीजों को लेकर आपको श्रावधन रहना चाहिए क्योंकि आपका प्यार यह आपके लिए बहुत ही महत्पून होगा इसको प्रांदोस्तों अत्यधिक व्यास्ता के कारण परवार पर आपका ध्यान नहीं होगा जिसके वज़े से घर में आवयस्ता भी रह शकती है तो दोस्तों काम के शाथ साल आपको घर परवार को भी शमी देना चाहिए इसको प्राम्दों से यश्म में आपके लव लायफ के लिजिवन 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 के ल इसके साथ दोस्तों ये श्वास यानि हेल्थ को लेकर बात करें तो दोस्तों ये श्वास ये श्वास यानि हेल्थ को लेकर बात करें तो दोस्तों ये श्वास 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 य तो दोस्तों यश में आपको शावधन रहने की आवश्यक्ता होंगी। इसके साथी दोस्तों नजला जुखाम जिसी प्रिशानी भी आपकी बढ़ सकती है। काम के शाथ साथ आपको अपने श्वास का भी ध्यान रखना चाहिए। इसके साथी दोस्तों यश में आपके आज लेने की भी आवश्यक्ता होंगी।